नमस्कार दोस्तों, राजस्थान इतिहास में आज हमारा टॉपिक रहेगा बीकानेर रियासत। बीकानेर रियासत से रिलेटेड पैंसठ महत्वपूर्ण प्रश्न आज की इस क्लास में हम देखने वाले हैं, जो आपके सभी प्रश्न है दोस्तों ये गत परीक्षाओं में आए हुए हैं और आने वाली जो होने वाली भविष्य में होने वाले एग्जाम है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी वो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, प्राचीन काल में बीकानेर को किस नाम से जाना जाता था दोस्तों? हाड़ौती, वांगड़, जांगल प्रदेश या शेखावाटी? बीकानेर की अगर बात की जाए मित्रों यहाँ पे तो बीकानेर को जांगल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। मित्रों अगर आप सभी राजस्थान के जो टॉपिक है उनके प्रश्नों की पीडीएफ है उनको पढ़ना चाहते हैं तो Kuchaman online classes app download करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Play store से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर स्टोर के अंदर नाम मात्र के चार्ज के अंदर आपको सभी जो टॉपिक है उनके क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दो है, बीकानेर की स्थापना किस शासक के द्वारा की गई थी? बीकानेर की जो स्थापना है राव जोधा ने की, राव बीका ने की, राव मालदेव ने की या राव राव लूणकरण ने की? राव बीका ने बीकानेर की स्थापना की थी। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बीकानेर राज्य तथा मुगलों के बीच प्रथम संधि पर हस्ताक्षर करने वाले शासक थे राव बीका, राव कल्याणमल, राम सिंह या अनूप सिंह? बीकानेर राज्य और मुगलों मुगलों के बीच जो प्रथम संधि हुई थी उस पर हस्ताक्षर करने वाले थे राव कल्याणमल। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं, बीकानेर के राय सिंह ने दो मुगल बादशाहों की सेवा की थी। कौन कौन से थे? हुमायूं और अकबर, अकबर और जहांगीर, जहांगीर और शाहजहां, शाहजहां और औरंगजेब। तो दोस्तों राय सिंह ने, बीकानेर के राय सिंह ने दो मुगल बादशाहों की सेवा की थी, वो है आपके अकबर और जहांगीर। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, किस शासक ने पंद्रह ईस्वी में बीकानेर का पुनराधिकार कर राव जैतसी के पुत्र कल्याणमल को दिया दोस्तों? उदय सिंह ने, मालदेव ने, शेरशाह सूरी ने या अकबर ने? शेरशाह सूरी ने दोस्तों। ऑप्शन से आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बीकानेर का वह शासक जिसने मुगलों की जीवन पर्यंत सेवा की, अनूप सिंह, जैतसी, बिक्का या राय सिंह? किसने की थी? राय सिंह ने जीवन पर्यंत मुगलों की सेवा की थी दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात, राव बीका ने सर्वप्रथम किस स्थान को बीकानेर की राजधानी बनाया था? देशनोक, मंडोर, कोडमदेसर या जोधपुर?
कोडम देसर को दोस्तों। राव बीका ने सर्वप्रथम कोडम देसर को बीकानेर राज्य की क्या बनाया था? राजधानी बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजपूताने का प्रथम शासक जिसने शेरशाह सूरी से संबंध स्थापित किए, राव मालदेव, राव लूणकरण, राव कल्याणमल या राय सिंह। बात है शेरशाह सूरी से संबंध स्थापित करने वाला प्रथम शासक राजपूताने का कौन था? राव कल्याणमल। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर का वह राजकुमार जो अकबर का दरबारी कवि था, राय सिंह, अनूप सिंह, पृथ्वीराज राठौड़ या राव कल्याणमल। बीकानेर का राजकुमार था पृथ्वीराज राठौड़ जो अकबर का दरबारी कवि था दोस्तों। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस। पाहेबा, जिसको साहेबा या पाहेबा के नाम से जाना जाता है, पाहेबा का युद्ध 1541 ईस्वी में किसके मध्य लड़ा गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से। राव जेतसी व मालदेव के सेनापति जेता व कुपा के मध्य लड़ा गया था दोस्तों। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान के एकमात्र शासक जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था, तीनों गोलमेज जो सम्मेलन हुए थे उसमें भाग किसने लिया था? मानसिंह द्वितीय ने, महाराणा भूपाल सिंह ने, महाराजा गंगा सिंह ने या महाराजा डूंगर सिंह ने? महाराजा गंगा सिंह ने। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक ने भटनेर को मंगलवार को जीतकर इसका नाम हनुमानगढ़ रखा दोस्तों? महाराजा गज सिंह, महाराजा रतन सिंह, महाराजा सरदार सिंह, महाराजा सूरज सिंह। तो बीकानेर के किस शासक ने भटनेर को मंगल मंगलवार को जीतकर इसका नाम हनुमानगढ़ रखा था दोस्तों? महाराजा सूरज सिंह ने। The option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राय सिंह की प्रशस्ति का संबंध निम्न में से किससे है? राय सिंह की जो प्रशस्ति है दोस्तों उसका संबंध बीकानेर के शासकों से है। ब ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राय सिंह ने किन प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना की थी? राय सिंह महोत्सव, वैदिक वंशावली, ज्योतिष रत्न रत्नमाला या उपरोक्त सभी। तो बात किसकी कर रहे हैं कि राय सिंह ने, तो ये ग्रंथ है जैसे राय सिंह महोत्सव, वैदिक वंशावली, ज्योतिष रत्नमाला, ये तीनों ही ग्रंथ है राय सिंह के हैं। उपयुक्त सभी, the option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। साहित्यों में किसे पीतल कहा गया है? पीतल किसको कहा गया है दोस्तों? पृथ्वीराज राठौड़ को। The option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में जोधपुर का अधिकारी किसे नियुक्त किया था? चंद्रसेन को, उदय सिंह को, राय सिंह को या कल्याणमल को?
किसको किया था दोस्तों? राय सिंह को। पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में जोधपुर का अधिकारी अकबर ने नियुक्त किया था राय सिंह को। नेक्स्ट में चलते हैं। महाराजा अनूप सिंह ने किन प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना की थी? अनूप सिंह की बात हो रही है, अनूप सिंह ने कौन से ग्रंथ? काम प्रबोध अनूप सिंह का है, श्राद्ध प्रयोग अनूप अनूप सिंह का है, चिंतामणि अनूप सिंह का है। उपयुक्त सभी ग्रंथ है जिनकी रचना महाराजा अनूप सिंह ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। बीकानेर का वह शासक जिसने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी। बीकानेर के किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी दोस्तों? सूरत सिंह ने। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। बीकानेर में अनूप संग्रहालय या पुस्तकालय का निर्माण किस शासक ने करवाया था? नाम से पता चल जाएगा, अनूप संग्रहालय अनूप सिंह ने बनवाया था या निर्माण करवाया था दोस्तों। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। धातुओं की प्रतिमा युक्त, धातुओं की प्रतिमा युक्त 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर किस शासक ने बनवाया? स्वरूप सिंह ने, अनूप सिंह ने, महाराजा गंगा सिंह ने या शार्दुल सिंह ने? अनूप सिंह ने बनवाया था। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी व पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने किस राठौड़ शासक को मिर्जा बंधुओं के विद्रोह को दबाने हेतु गुजरात अभियान पर भेजा था? गंगा सिंह को, कल्याणमल को, मान सिंह को या राय सिंह को? राय सिंह को भेजा था। The option सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक के काल में छपन्या छपन्या जो अकाल पड़ा था उस समय बीकानेर का शासक कौन था? सरदार सिंह, डूंगर सिंह, शार्दुल सिंह या गंगा सिंह? गंगा सिंह था दोस्तों। द ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। क्रमचंद्र वंशोत्कीर्तम काव्यम में राय सिंह को किस नाम से पुकारा गया है? राजेंद्र, कर्ण, अर्जुन या जहेश? राजेंद्र के नाम से। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर महाराजा गंगा सिंह ने प्रसिद्ध रोम नोट तैयार किया। इस नोट की विषय वस्तु क्या थी दोस्तों? देखिए, 20वीं शताब्दी के दूसरे दशक में भारत की राजनीतिक स्थिति तथा उसके संभावित हल। सही रहेगा ए ऑप्शन आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। कोडमदेसर में भैरव मंदिर का निर्माण किस राठौड़ शासक ने करवाया था? बीकानेर करण सिंह ने, अनूप सिंह ने या जैतसी ने? राव बीका ने दोस्तों। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर शासक करण सिंह किस या कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? करण सिंह की बात हो रही है मित्रों यहाँ पे। शाहजहां और औरंगजेब के समकालीन थे करण सिंह बीकानेर के शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बिट्टू सूजा ने जेतसी रोछंद नामक ग्रंथ में किस शासक को कलयुग का कर्ण कहा है कहा था? तो बिट्टू सूजा ने कलयुग का कर्ण किसको कहा था दोस्तों? चंद्रसेन को, जेतसी को, लूणकरण को या राय सिंह को? किसको कहा था? राव लूणकरण को। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। 1541 ईस्वी में मारवाड़ के शासक मालदेव के सेनापति जेता व कुंपा ने बीकानेर के किस शासक को पराजित कर बीकानेर पर अधिकार कर लिया था? कल्याणमल, बीका, जेतसी या राय सिंह? किसको पराजित किया था दोस्तों? राव जेतसी को। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक ने बीकानेर में रतन बिहारी मंदिर का निर्माण करवाया था? रतन बिहारी मंदिर का निर्माण बीकानेर में महाराजा स्वरूप सिंह ने, महाराजा डूंगर सिंह ने, महाराजा सूरत सिंह ने या महाराजा रतन सिंह ने? रतन बिहारी मंदिर का निर्माण करवाया था महाराजा रतन सिंह ने। The the option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। मुंशी देवी प्रसाद ने किस शासक को राजपूताने का करण कहा था? किसको कहा था? महाराजा राय सिंह को। मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का करण कहा था महाराजा राय सिंह को। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, राजस्थान का एकमात्र शासक जिसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय अंग्रेजों की सहायता के लिए सेना राजस्थान से बाहर भेजी थी। तो अंग्रेजों की सहायता के लिए बीकानेर के किस शासक ने सेना भेजी थी दोस्तों? किसने भेजी थी? सरदार सिंह ने। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बीकानेर के किस शासक ने राजस्थान नहर का निर्माण करवाने के लिए पंजाब के इंजीनियर कंवर सेन को बुलाया था? किसने बुलाया था दोस्तों? शार्दुल सिंह ने। ऑप्शन द आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस शासक के काल में भाव भट्ट ने संगीत रत्नाकर नामक ग्रंथ की रचना की थी? किस शासक के काल में भाव भट्ट ने संगीत रत्नाकर नामक ग्रंथ की रचना की थी? महाराजा अनूप सिंह ने। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान के एकीकरण के समय बीकानेर का शासक कौन था? जब राजस्थान एकीकरण हो रहा था उस समय बीकानेर का शासक कौन था? शार्दुल सिंह था दोस्तों। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर राज्य की ओर से मार्च 1818 में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किया? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार एग्जाम के लिए।
और 1818 में अंग्रेजों के सहायक संधि पर हस्ताक्षर बीकानेर की ओर से किया था काशीनाथ ओझा ने। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। निम्नलिखित में से बीकानेर के किस शासक को जहांगीर ने पदस्थ किया था? बीकानेर के किस शासक को जहांगीर ने पदस्थ किया था दोस्तों? कौन सा शासक था? महाराजा सूर सिंह को। ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसके शासनकाल में बीकानेर रियासत में राज उत्सव का आयोजन किया गया? राज उत्सव का आयोजन किसके शासनकाल में बीकानेर में हुआ था दोस्तों? राव जैतसी के शासनकाल के अंदर बीकानेर रियासत में राज उत्सव का आयोजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजपुताने के किस शासक को राजपुताने का भागीरथ कहा जाता है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजपुताने का भागीरथ किसको कहा जाता है दोस्तों? महाराजा गंगा सिंह को। अभी बोल बोल रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट में चलते हैं। जूनागढ़ दुर्ग, बीकानेर का किला जिसको जूनागढ़ दुर्ग कहते हैं, का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? अनूप सिंह, राव जैत सिंह, राय सिंह या राव कल्याणमल? किसके शासनकाल में हुआ था? राय सिंह के शासनकाल के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अकबर ने किसको गागरोन का किला जागीर के रूप में सौंपा था? जो गागरोन का किला है वो किसको जागीर के रूप में अकबर ने दिया था दोस्तों? मान सिंह, राय सिंह, पृथ्वीराज राठौड़ या कल्याणमल? पृथ्वीराज राठौड़ को। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक ने लूणकरण सर शहर की स्थापना कर वहां लूणकरण सर झील का निर्माण करवाया था? किसने करवाया था? राव लूणकरण ने। नाम से पता चल जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर के राठौड़ वंश का संस्थापक किसे कहा जाता है? बीकानेर का जो राठौड़ वंश है इसका संस्थापक किसको कहा जाता है दोस्तों? जोधा, बिक्का, चूड़ा या करण सिंह? किसको कहा जाता है? राव बिक्का को। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान के किस जिले को जांगल प्रदेश के नाम से भी जाना जाता था? पहला ही क्वेश्चन था हमारा, बीकानेर का प्राचीन नाम क्या था? जांगल प्रदेश। तो बीकानेर जिले को जांगल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट में चलते हैं। राजपुताने के किस शासक को जांगल का पातशाह भी कहा जाता है? किसको कहा जाता है? महाराजा करण सिंह को। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक ने उत्तराधिकारी युद्ध में औरंगजेब की सहायता के लिए अपने पुत्र पद्म सिंह व केसरी सिंह को भेजा था? किसने भेजा था दोस्तों? महाराजा करण सिंह ने। The option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजपूताने के किस शासक को मुगल साम्राज्य का स्तंभ कहा जाता है? मुगल साम्राज्य का स्तंभ राजपूताने के किस शासक को कहा जाता है दोस्तों? राय सिंह को। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने किस शासक को इकतालीस गांव उपहार में दिए थे? किसको दिए थे दोस्तों? डूंगर सिंह, सरदार सिंह, गंगा सिंह या शार्दुल सिंह?
सरदार सिंह को। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अंग्रेजों ने किस शासक को नाइट कमांडर इंडियन एम्पायर की उपाधि दी? नाइट कमांडर इंडियन एम्पायर की उपाधि अंग्रेजों ने किस शासक को दी थी दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। महाराजा गंगा सिंह को दी थी। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस राठौड़ शासक द्वारा महाराजा धीराज परम परमेश्वर चिंतामणि की उपाधि धारण की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, महाराजा धीराज परम परमेश्वर चिंतामणि की उपाधि किस राठौड़ शासक ने धारण की थी? गज सिंह ने। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। महाराजा करण सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? अफगानिस्तान, करणपुरा, बुरहानपुर या जसवंतपुरा? कहां पर हुई थी? करणपुरा के अंदर। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जूनागढ़ दुर्ग में राय सिंह प्रशस्ति का निर्माण किसने करवाया था? राय सिंह प्रशस्ति का निर्माण राय सिंह ने ही करवाया था। जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर के अंदर है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। डॉक्टर एल पी टेसीटोरी ने किस राठौड़ राजकुमार को डिंगल का रोस कहा था? डिंगल का रोस किस राठौड़ राजकुमार को कहा था दोस्तों? कहा किसने था? टेसीटोरी ने पृथ्वीराज राठौड़ को कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसके शासनकाल में बीकानेर में बीकानेरी भुजिया बनाने की शुरुआत हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, महाराजा डूंगर सिंह के शासनकाल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर के किस शासक ने गिरी सुमेल युद्ध में शेरशाह सूरी की सहायता की थी? शेरशाह सूरी की सहायता किस शासक ने की थी गिरी सुमेल युद्ध के अंदर दोस्तों? राव कल्याणमल ने। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। बीकानेर का प्रथम शासक जिसने 1570 ईस्वी में नागौर दरबार में भाग लेकर अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। अकबर की अधीनता नागौर दरबार में स्वीकार की थी बीकानेर के शासक ने। कौन था दोस्तों वो? वो था आपका राव कल्याणमल। द ऑप्शन आपका सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर के शासक राय सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? राय सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी दोस्तों? करण सिंह की तो करण करणनगर में हुई थी, तो राय सिंह की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? किस स्थान पर? बुरहानपुर में। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अंग्रेजों ने किस शासक को चीन युद्ध पदक प्रदान किया? चीन युद्ध पदक किस अंग्रेजों ने किस शासक को दिया था दोस्तों बीकानेर के? महाराजा गंगा सिंह को। द ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 1931 ईस्वी में बीकानेर में प्रजा प्रतिनिधि सभा की स्थापना किसने की थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी बोल रहा हूं, गंगा सिंह ने की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसठ, लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया था महाराजा गंगा सिंह ने। ऑप्शन द आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं, बीकानेर के किस शासक के काल में आनंद राम ने पहली बार गीता का राजस्थानी में अनुवाद किया था? बीकानेर के कौन सा शासक था उस समय आनंद राम ने पहली बार गीता का अनुवाद राजस्थानी भाषा में किया था दोस्तों? कौन था? महाराजा अनूप सिंह। द ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकसठ, राजस्थान में सर्वप्रथम गंगनहर का निर्माण किस शासक ने करवाया? गंगनहर का निर्माण सर्वप्रथम करवाया था महाराजा गंगा सिंह ने। नेक्स्ट में चलते हैं, बीकानेर के राठौड़ शासकों का राजतिलक किनके द्वारा किया जाता था? बीकानेर के जो राठौड़ शासक है उनका राजतिलक है वो गोदारा जाति के द्वारा किया जाता था, जाट जाति थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, बीकानेर के राजा राय सिंह को पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किस अभियान पर भेजा गया था? किस अभियान पर? थट्टा, बंगाल, दक्कन या मेवाड़? राय सिंह को पंद्रह सौ तिरानवे के अंदर थट्टा के अभियान पर भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अकबर ने शमशाबाद तथा नूरपुर की जागीर किस राठौड़ शासक को दी थी? किसको दी थी? राय सिंह को। ऑप्शन बी सही रहेगा। और चलते हैं मित्रों आज की क्लास के अंतिम क्वेश्चन की ओर। कमेंट करके बता दो कैसे लगे आज के क्वेश्चन। औरंगजेब ने किस शासक को महाराजा व माही भ्रातिव की उपाधि दी थी? औरंगजेब की बात हो रही है यहाँ पे, तो किसको दी थी? अनूप सिंह को। ऑप्शन से आपका सही रहेगा। तो दोस्तों आज की क्लास की ये पैंसठ क्वेश्चन कैसे लगे जल्दी से कमेंट करके बताइए। अभी तक लाइक शेयर नहीं किया तो दबाकर लाइक और शेयर करो सभी साथी। नए साथी वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।